फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे palak paneer की एकदम यूनिक रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, एकदम देसी स्टाइल में और अपने हाथों से बनाएंगे तो गाइस बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना और गाइस इसको देखते ही ना आपके जीभ पे पानी आ जाएगा और फटाफट से अपने घर में ये बनाना आप स्टार्ट कर देंगे, बिल्कुल भी अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, देरी न करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाते हैं palak paneer एकदम देसी स्टाइल में। सो फ्रेंड्स, palak paneer बनाने के लिए यहाँ पे पूरा एक किलो हमने पालक ले लिया है और इसको हमने अच्छे से कट कर लिया है और पाँच छः बार अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद गाइस हमने कुकर में डाल दिया, प्रेशर कुकर में। अब हम क्या करेंगे, इस पे ना ढक्कन लगा देंगे प्रेशर कुकर का। और ढक्कन लगाने के बाद गाइस आप देख सकते हैं हमने यहाँ ढक्कन लगा दिया प्रेशर कुकर का। अब इसको हम दो तीन सीटी अच्छे से लगा लेंगे। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं गैस पे इसको रख देती हूँ। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने प्रेशर कुकर रख दिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब इसमें हम दो तीन सीटी अच्छे से लगने देंगे ताकि हमारा जो पालक है ना अच्छे से गल जाए। इतने हम अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारा पालक का कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो और स्वाद एकदम से और ज़्यादा बढ़ जाए। तो यहाँ आठ नौ हमने हरी मिर्ची ले ली है, एक इंची हमने अदरक छील के कट कर लिया था और यहाँ पे हमने थोड़ा सा धनिया कट कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इसका अच्छे से सारे चीज़ों का पेस्ट बनाकर तैयार कर लेती हूँ एकदम चटनी की तरह। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ों का अच्छे से हमने पेस्ट बना लिया है, चटनी की तरह लग रहा है बट ये चटनी नहीं है, ये हम palak paneer में डालने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये मैंने मिक्सी जार में अच्छे से पीस लिया था। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको साइड में कर लेते हैं। अब हमने यहाँ ले लिया है पनीर। तो फ्रेंड्स, एक किलो पालक में हम यहाँ ढाई सौ ग्राम पनीर डालेंगे। आप चाहो तो इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं बट मैं इतना ही डालूंगी। और गाइस, इसको अच्छे से हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अब हमारा दो तीन सीटी भी लग चुकी है कुकर में, तो उसको भी हम चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कुकर हमने गैस पे से उतार दिया था और इसका प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल दिया। तो आप देख सकते हैं पूरा एक का एक किलो पालक कितना सा हो चुका है, बिल्कुल जरा सा हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें जितना भी पानी है ना वो सारा हम इसमें से निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पानी हमने निकाल के साइड में रख दिया है कटोरे में। और फ्रेंड्स, अब हमने घोटना ले लिया है। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल देसी स्टाइल में बनाएंगे। तो यहाँ घोटने से हम इसको इस तरीके से छेतेंगे। जी हाँ दोस्तों, छेतने से क्या होगा, एकदम से बहुत ही अच्छे से ये हमारा जब हम घोटेंगे ना तो बिल्कुल आसानी से ये घुट जाएगा। तो पहले इस तरीके से हम इसको छेत लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से छित चुका है। तो अब इस तरीके से इसको गोल गोल करके ना अच्छे से हम इसको घोट लेंगे। तो गाइस, इसको ना नीचे दबाते हुए प्रेस करते हुए और इसको गोल गोल घुमाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से ये घुट जाता है। तो फ्रेंड्स, ये हम मिक्सी में बिल्कुल नहीं घोटेंगे, हम बिल्कुल देसी स्टाइल में इसमें देसी स्टाइल में ही घोटने से घोटेंगे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, मक्की का आटा थोड़ा सा डाल देंगे आलन के लिए। तो यहाँ पे करीब मैंने तीन चार चम्मच डाल दिया है मक्के का आटा। इससे ना मक्के के आटे से बहुत ही अच्छा आलन लगता है और स्वाद ही बढ़ के आता है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से डाल के और इसको अच्छे से हम घोट लेंगे। तो यहाँ हम कंटिन्यू घोट रहे हैं, ये देखिए दोस्तों, तो बिल्कुल एकदम बारीक हम घोट लेंगे, ये देखिए। तो गाइज मिक्सी का भी बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा जितना ये देसी स्टाइल में हाथ से घोटा हुआ साग बनता है। सॉरी साग नहीं, पालक पनीर बनाएंगे आज हम। तो जो हमारा पानी था ना वो हम बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे, हमने वही पानी इसमें डाल दिया है। डालने के बाद फिर फिर से इसको अच्छे से हम घोट लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये घोट रहा है ना, तो आपको भी इसी तरीके से घोट लेना है। ये देखिए दोस्तों, तो थोड़ा अभी पत्ते पत्ते से दिख रहा है ना, तो इसको कंटिन्यू इसी तरीके से हम चलाएंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से घुट चुका है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा पानी और डालेंगे। डालने के बाद गाइस इसको ना
एक चमचा ले लेंगे और इसको ना अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से हमारा ये घुट के तैयार हो चुका है पालक। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। जैसा आप नमक खाते हो आप वैसा डाल के और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमने गैस पे रख दिया है ये पालक और इसको ना अच्छे से खदके लगेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने हींग भी डाल दिया है, हींग से बहुत ही अच्छा स्वाद बढ़ के आता है। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, क्योंकि ये भी खदकेगा ना, तो इसलिए हमने थोड़ा सा पानी और ऐड कर लिया है। पानी ऐड करने के बाद गाइस इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको ना अच्छे से इसको इस तरीके से मिला के और अच्छे से इसको खदके लगने देंगे। सो फ्रेंड्स इतने खदके लग रहे हैं पालक में। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक कढ़ाई ले लेंगे और यहाँ पे एक चम्मच देसी घी डाल के और इसको पहले घी को अच्छे से गर्म करेंगे। और जो पनीर था ना, पनीर को हमने एक बार धो लिया था, धोने के बाद इसको ना अच्छे से हम फ्राई करेंगे पनीर को। तो चलिए दोस्तों इसी तरीके से मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ जब तक ये रेड कलर का ना हो जाए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से हमारा जो पनीर है ना बहुत ही अच्छे से भुनकर तैयार हो चुका है। तो मैं इसको उलट पलट करके इस तरीके से कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आ चुका है ना, बहुत ही अच्छे से आ चुका है। इसी तरीके से हमें पनीर चाहिए था। तो चलिए दोस्तों अब मैं क्या करूँगी, इसको कढ़ाई में से निकाल लेते हैं पनीर को। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पनीर के पीसेस बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। कलर आप देख सकते हैं कितने प्यारा आ गया है। तो चलिए दोस्तों अब हमारा जो पालक है ना वो भी अच्छे से खदक खदक गया है। तो चलिए दोस्तों उसको भी हम अच्छे से चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा पालक खदक के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हमने क्या करा है, फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब हम इसको अच्छे से तड़का लगाएंगे, फ्राई करेंगे तो पालक को। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ।
सो फ्रेंड्स ज़्यादा बर्तन ना करके उसी कढ़ाई में हमने यहाँ पे डाल दिया है सरसों का तेल, फ्लेम को ऑन कर दिया है। तो चलिए दोस्तों पहले मैं ये तेल को अच्छे से गर्म होने देती हूँ। सो फ्रेंड्स तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच डाल देंगे हम जीरा, और जीरा डालने के बाद अब हम ले लेंगे साबुत लाल मिर्ची। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने सूखी वाली तीन मिर्च ले ली है लाल, और इसको अच्छे से हम भून लेंगे। ये देखिए, तो इसी बीच में हम फ्लेम को लो टू मीडियम पे करके और यहाँ पे हम लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे तड़के के लिए। लाल मिर्ची पाउडर डालने के बाद गाइस इसको अच्छे से हम भून लेंगे। अब हम यहाँ पे डाल देंगे पालक। तो ये देखिए दोस्तों तड़का बहुत ही अच्छे से लग चुका है हमारे पालक में, आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से। तो देखते ही जीभ पे पानी आ गया होगा, सच बता रही हूँ गाइस।
तो चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे स्वाद के लिए हम यहाँ डालेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे मैंने गरम मसाला डाल दिया एक चम्मच भर के। डालने के बाद गाइस इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। तो चलिए पहले मैं इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से मिला दिया है मैंने। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब इसी बीच में हम डालेंगे पालक, वो सॉरी पनीर। तो यहाँ हम पनीर के टुकड़े डाल देंगे, आराम से डालने हैं। तो सारे पाल पनीर के टुकड़े इसमें डाल दिए मैंने। ये देखिए दोस्तों, तो गाइस बहुत ही टेस्टी लगते हैं, एक बार ट्राई ज़रूर करना। और ये बहुत ही देसी स्टाइल में बनाया तो एक बार आप ट्राई ज़रूर करना। बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है, बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है और बिल्कुल झटापट बनती है, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगा था। तो ये मुश्किल से दस मिनट ना लगे इसमें और ये अच्छे से बन गए। तो चलिए दोस्तों, अब हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पालक पनीर बनके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं बिल्कुल देसी स्टाइल में बनाया। तो अब इसी बीच में हम क्या करेंगे, फ्लेम को कर देंगे ऑफ और फटाफट से इसकी हम कर लेंगे प्लेटिंग। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गर्मा गर्म हमारा पनीर पालक बनकर तैयार हो चुका है और बिल्कुल देसी स्टाइल में। जी हाँ दोस्तों, बिना मिक्सी के हमने ये बनाया है, बहुत ही अच्छा बनाया। आप देख सकते हैं कोई कह ही नहीं सकता कि ये हमने हाथ से घोट के बनाया। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार एकदम लजीज बनाया है। देख सकते हैं आप कितना प्यारा लग रहा है ना। तो ढाबा रेस्टोरेंट सब फेल है इसके आगे, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो गाइज़ आप भी इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। तो गाइज़ आप इससे नान खा सकते हैं या फिर आप गेहूं वाली रोटी ना सॉफ्ट सॉफ्ट वाली होती है वो खाइए गाइज़, बहुत ही अच्छी लगती है। आप चाहो इसमें बटर भी डाल सकते हैं या फिर आप देसी घी भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही मज़ेदार लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो फ्रेंड्स आज की हमारी देसी स्टाइल में palak paneer ki recipe आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और भाई भर भर के लाइक कर देना। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारे palak paneer ki recipe आपको कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें, एंजॉय कर सकें। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दें, ढेर सारा प्यार दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.